What is internal linking? Internal linking के फायदे क्या होते हैं, एसईओ में इसका यूज क्या होता है, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे। तो प्लीज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। Welcome to Shudh Knowledge, मैं हूं रविकांत और आज आप सीखने वाले हैं internal linking. चलिए सबसे पहले डेफिनेशन समझते हैं internal linking की। These are hyperlinks which belongs to same domain, यानी कि ये वो हाइपरलिंक होते हैं जो सेम domain पर ही अवेलेबल होते हैं, सेम domain से बिलोंग करते हैं, but are interlink to different page, दूसरे पेजों से यानी सेम domain के दूसरे पेजों से इंटरलिंक होते हैं। Interlinking of various inner pages from one pages to another pages on a single available domain, यानी कि एक आपका domain है, मान लीजिए abc.com, उस पर इंटरलिंकिंग हो रही है किसी भी मल्टीपल पेजेस की एक पेज से दूसरे पेजेस पे, तो इसको हम internal linking कहते हैं। There are several types of internal links such as menu, post feed and contextual links और बॉडी लिंक्स, यानी कि अलग-अलग तरीके के internal linking होते हैं, मेन्यू लिंक होता है, पोस्ट फीड होता है, कॉन्टेक्सचुअल लिंक्स और बॉडी लिंक होता है। तो चलिए इंटरनल लिंक जो है उसको समझते हैं। जैसा कि एग्जांपल में आप देख सकते हैं, राइट, लेफ्ट हैंड साइड पे और राइट हैंड साइड पे दोनों तरफ एक इमेज है। तो लेफ्ट हैंड साइड से समझते हैं, abc.com मान लीजिए website का नाम है और S E O abc.com/seo एक पेज है। तो यहाँ पर किसी भी कीवर्ड को आपने क्लिक किया, क्लिक करते ही आप रिडायरेक्ट होते हैं सेकंड नंबर पे जो वेब पेज नंबर 2 है, जो कि एक ही domain का है। तो इस तरह से एक ही पेज से, एक ही domain के एक पेज से दूसरे पेज पर रिडायरेक्ट होना किसी भी हाइपरलिंक वाले कीवर्ड को क्लिक करके, इसे हम internal linking कहते हैं। Uses of internal linking. Well, internal linking में जो यूजेज होते हैं वो क्या होते हैं तो जानिए चलते हैं। They allow users to navigate a website. Users को navigate करने में आसानी होती है। दूसरा पॉइंट है they help establish information hierarchy for the given website, यानी कि एक hierarchy के तरह से जो information होती है वो easily आप आ, बन जाती है। सेकंड थर्ड पॉइंट है they help spread link equity ranking power around website, यानी कि एक domain पर रैंकिंग पावर बढ़ाने के लिए, लिंक इक्विटी डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए ये internal linking बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है आपके पास। एग्जाम्पल से समझते हैं ease of navigation. Ease of navigation में मान लीजिए पेज वन है आपकी website पे, page one, page two, page three, page four है, चार पेजेस है internal linking. तो पेज वन को कनेक्ट, पेज वन पेज टू से भी कनेक्ट है, पेज वन पेज थ्री से भी कनेक्ट है, पेज फोर से भी कनेक्ट है। तो इस तरह से ये सारे के सारे एक दूसरे से कनेक्ट है पेज, और इससे क्या होता है कि यूजर को बहुत ही आसानी होती है navigation करने में। पेज नंबर वन पे आया, पेज नंबर वन पे उसे कोई कंटेंट पसंद आया और वहां पर कोई हाइपर लिंक लगा पड़ा था, उस हाइपर लिंक को क्लिक करके वो किसी भी इनर पेजेस पे वो जब विजिट करता है तो ये ईज ऑफ navigation कहलाता है। जैसे कि उसको ढूंढना नहीं पड़ता किसी भी इंटरनल लिंक्स को, और वो जो भी कंटेंट में लिंक प्रोवाइड किया था, जो भी इंपॉर्टेंट लिंक प्रोवाइड किया था, उसके थ्रू वो दूसरे उस कंटेंट पे पहुंच जाता है जहाँ पे कीवर्ड से रिलेटेड उसको बाकी डिटेल्स मिलती हैं। तो इमेज के अंदर आप देख सकते हैं टॉप पे ये मान लीजिए होम पेज है, उसके बाद ये सोलो पेजेस हैं, और फिर ये आप एक तरह से इनको कैटेगरी पेज भी कह सकते हैं, और इसके अंडर में कई सारे प्रोडक्ट्स के पेजेस हो सकते हैं या सब कैटेगरी हो सकती है, और उनके अंडर में बाकी प्रोडक्ट्स के पेजेस हैं। तो इस तरह से यहाँ पे hierarchy बन जाती है। थर्ड एग्जांपल है स्प्रेडिंग लिंक इक्विटी। जैसे कि आप देख सकते हैं बीच में आपका मेन पेज है, मेन पेज को लिंक मिल भी रहे हैं और ये दूसरे पेजेस को लिंक डिस्ट्रीब्यूट भी कर रहा है। तो ए बी सी डी चार अलग अलग पेजेस है जो एक दूसरे को लिंक इक्विटी शेयर कर रहे हैं, जिनका लिंक जूस पास हो रहा है। ए बी से लिंक है, बी सी से लिंक है, सी डी से लिंक है, और ये सारे के सारे वेब पेजेस लिंक है हमारे मेन पेजेस से, जिससे कि एक दूसरे को ये लिंक जूस पास कर रहे हैं। उसके अलावा हमारा जो मेन पेज है उसको भी लिंक पास कर रहे हैं। अब यही हमारा जो मेन पेज है, हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं पेज नंबर वन टू थ्री फोर, इनको भी कहीं ना कहीं इंटरनल इंटरलिंक इसने किया है। तो इससे ये हो रहा है जितनी भी इसकी अथॉरिटी है और इसकी जो लिंक इक्विटी है, इसके जो लिंक जूस है, उसकी power web page number one, web page number two, web page number three और फोर में डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। तो इस तरह से जो भी लिंक जो इक्विटी है, एक तरह लिंक डिस्ट्रीब्यूशन है, ये काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है जो भी इनर पेजेस के अंदर। Importance of internal linking, importance क्या है internal linking? नंबर वन है क्रिएट लॉट्स ऑफ कंटेंट। अगर आप कंटेंट आपकी website पे बहुत सारे होते हैं तो यहाँ पे internal linking आप यूज कर सकते हैं, और internal linking यूज करने के लिए आपके website पे कंटेंट का होना ज़रूरी है। बहुत ही वेल रिटन और टोटली फ्रेश कंटेंट और बड़े बड़े कंटेंट, ज़्यादा कंटेंट का होना बहुत ज़रूरी है, और ये कहीं ना कहीं रैंकिंग फैक्टर के लिए काम भी करेगा। दूसरा है यूज एंकर टेक्स्ट, और internal linking अगर आप यूज करेंगे तो कहीं ना कहीं आप एंकर टेक्स्ट को भी ऑप्टिमाइज कर रहे हैं। और थर्ड पॉइंट कहता है लिंक डीप।
Internal linking की वजह से ये होता है कि आपके कई सारे ऐसे पेजेस होते हैं जो काफ़ी डीप होते हैं, यानी कि एक मेन कैटेगरी हो गई, फिर सब कैटेगरी हो गई और उसके अंदर भी कोई कैटेगरी हो सकती है। तो इस तरह से आप अपने बहुत ही जो डीपली इनर पेजेस है उनको भी ऑप्टिमाइज कर लेंगे internal linking के थ्रू। फोर्थ पॉइंट कहता है use links that are natural for the readers. अब इससे क्या होता है कि आप ज़रूरी नहीं है कि आप एक पर्टिकुलर कीवर्ड पर ही फोकस करेंगे और उसको हाइपर करके internal linking करेंगे। आप नॉर्मल जो नेचुरल लुकिंग आपके कीवर्ड्स होते हैं उनको भी आप हाइपर कर सकते हैं और इस तरह से कहीं ना कहीं नेचुरल लगता है रीडर्स के लिए। फिफ्थ पॉइंट कहता है increase user engagement on your site, यानी कि कहीं ना कहीं यूजर की एंगेजमेंट आपकी website पे बढ़ती है, क्योंकि मान लीजिए एक कंटेंट वो पढ़ रहा है, उस कंटेंट से रिलेटेड कई सारे और भी टॉपिक्स हो सकते हैं और उन टॉपिक्स पे आपने कंटेंट बनाया होगा। अगर वो टॉपिक्स उसने आपने उस पर्टिकुलर पेज में मेंशन किया है, उसको हाइपर किया है और वो आपकी website के दूसरे पेजेस से रिलेट करता है, तो यहाँ पर एंगेजमेंट जो यूजर का बढ़ जाएगा, क्योंकि उसको एक ही website पे मल्टीपल कंटेंट्स मिल रहे हैं जो काफी यूजफुल हैं। सिक्स पॉइंट है यूज फॉलो लिंक्स। जब भी आप internal linking यूज करते हैं तो आप do follow links ही यूज करते हैं। इस तरह से आपकी do follow links inner pages को भी कहीं ना कहीं बेनिफिट देने वाला है एसईओ के व्यू से। External link versus internal link, यानी कि एक्सटर हमने internal linking के बारे में तो कर ली है, लेकिन इन दोनों के बीच का फर्क क्या है। एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं दो लेफ्ट हैंड साइड पे दो वेब पेजेस है, abc.com, दूसरा है bbc.com। abc.com और bbc दो टोटली डिफरेंट वेब पेजेस है। अगर abc पे कोई भी विजिटर आता है, रीडर आता है, उसको कोई ऐसा हाइपर टेक्स्ट मिलता है, उसको क्लिक करके बीबीसी पे जब रीडायरेक्ट होता है तो उसको हमें external linking बोलते हैं। लेकिन वहीं दूसरी ओर आप एग्जांपल देख सकते हैं, bbc.com की website है, राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं दो सिमिलर कलर के पेजेस है और bbc.com/seo दूसरा इनका इनर पेज है। bbc.com पे अगर अगर कोई ऐसा कंटेंट है जिसको क्लिक करके bbc.com/seo पे रीडायरेक्ट होता है तो इसको हम internal linking कहते हैं कि एक ही खुद की domain पर एक वेब पेज से दूसरे वेब पेज पर रीडायरेक्ट होना। तो होप करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ हमको ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में कि कितनी इन्फॉर्मेटिव थी ये वीडियो आपके लिए और क्या इससे पहले आपने internal linking की इंपॉर्टेंस के बारे में सुना था। आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और इसके अलावा कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूले। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, have a good day.
Yeah.